केगार दिस सिताथ एक अच्छा कंटेंडर तो जो तन्य ओर घ्रल्मिपट की तो देखो रियल्मी का एक नया टैबलेट आरहा है जादा अच्छा टैबलेट है नहीं Android स्पेस में, Samsung का टैबलेट ठीक है, Lenovo का थोड़ा अच्छा है, वावे का एकदम फालत हुए, इन तीन के लवा मैंने जादा टैबलेट्स देखे नहीं है, अभी Realme और शाय में ये दोनों ही पेनेट्रेट करने वाले मार्केट, तो देखो, आज हम मात करेंगे Realme पैट की, अगर आपको affordable and quality skins लेने हो, तो फिर Riggear की website पर जाके आप ये skins चेक आउट कर सकते हैं, और को टेकितन यूस करना, एक्स्टा 10% डिसकाउंट अल्रेडी affordable skins के लिए, सारी लिंक्स दिस्क्रिप्शन में है, और अगर इन skins का रिव्यू देखने तो फिर टॉप राइट पर क्लिक कर सकते हो, और इससे पहला कॉमेंट करो कि यह माइक कॉनसा है, वो PC कॉनसा है, PC में क्या स्पेक्स, कीबोर्ड मौस सब कुछ डिस्क्रिप्शन में होगा, और इससे पहले बात करें तो फिर एक affordable segment में आएगा, affordable tablet के segment में, mostly यह सारे online lectures यह साब attend करने के लाएगा लेकिन इसकी performance to be honest price consider करें तो फिर बहुत यह अची रहेगी, और देखो यह तो tablet होने वाला है, वो 5G capable होगा, उस पर मैं थोड़ी दिर में आने वाला हो connectivity मैं, सबसे पहले चालो करते है, main component display की, तो देखो इसमें display IPS LCD होगा, AMOLED अब तक अगर है तो फिर लीक में आया निया, but mostly IPS LCD panel होगा, और यह 1080 भी पैनल होगा, इसका resolution 1080 by 2400 होगा, तो बहुत ही crisp रहने वाला है, इसका display 8.1 inches का होगा, और बहुत ही sharp और अच्छे colors होने वाले हैं, और इसमें जो display होगा, वो 90 Hz का होगा, तो basically, जितना जादा हर्ट का display होगा, यूजिली 60 Hz का होता है, बट जितना जादा हर्ट का display होगा, उतना जादा वो frames दिखाएगा, जितना जादा आपको स्मूद लहेगा कोई भी animation या gaming ऐसा कुछ जादा गेम साभी support नहीं करते हैं पर दीरे दीरे इसका support बढ़ते जा रहा है, और paired with snapdragon 765G, तो यह बहुत ही अच्छा चलने वाला है, 90Hz का display जादा बैटरी खाएगा, but it's definitely worth it, 120Hz का भी display मुझे 90 और 120Hz के बीच का difference पता पड़ता, but 90Hz बहुत ही smooth है, considering जो price जिस पर मैं आने वाला हो, बहुत ही अच्छा यह display लाने वाला tablet के form में, और देखो इसके design की बात करें, तो यह इसका leak damage है, mostly यह iPad जासे देखने वाले, यह और Realme laptop, जिसकी मैंने बाइदवे वीडियो की है, टॉप राइट पर क्लिक करना उस वीडियो के लिए, तो वो दोनों mostly Apple-centric theme पे हैं, वो जो Realme laptop पे वो MacBook Air जासा होने वाला है, और यह जो Realme pad है वो iPad जासा होने वाला है, बस थोड़ा सा इसमें camera के बाजू में यह थोड़ी एक detail चेंज होई है, जिसमें तीन different cameras होंगे, उसके अलावा design बहुत ही सही रहेगा, मेरे सबसे बहुत ही sleek रहेगा, जादा अच्छी premium build quality की expectation नहीं करने चाहिए, क्योंकि Realme pad and price बहुत कम है, affordable segment में आ रहा है, कोई premium segment में नहीं तो फिर उसके हिसाब से design बहुत ही सही है, processor, one of the most important components, तो इसमें Snapdragon 765G processor होगा, जो बहुत ही अच्छा mid-range processor है, OnePlus Nord नहीं उसकिया था, बहुत सारे phones नहीं उसकिया था, तो overall खास करके जो price इस पर में आने वालो, तो वो price पर बहुत ही अच्छा ये perform करेगा, तो mostly इसमें अगर आपको बड़ी screen पर गेम्स के लिए जादा पसंद हो, या एंजलों कुछ भी देखना तो फिर बड़ी screen पर ये बहुत ही अच्छा देखेगा, एंड क्योंकि ये बहुत ही अच्छा display तो इस पर movies देखना, content consumption वो सब चीज़े बहुत ही अच्छे से हो सकती है, और इसमें क्योंकि 765G processor है तो वो octa-gore processor है और उसमें Adreno 620 graphics आएंगे, तो basically आपकी graphical performance बहुत अच्छी हो सकती है, Call of Duty आप हाई पर खेल सकते हैं, and PUBG, जो BGM है, जो new game आई है तो उसमें ज्यादा मुझे मालूम नहीं है, but medium to high settings में आप खेल सकते हैं, बहुत ही दमदार, बहुत ही अच्छा processor है, तो फिर performance इसमें बहुत ही अच्छी रहेगी, और hopefully Realme ज्यादा डाउंग्रेट नहीं करें इस processor को next updates में, इसकी performance consistent रहे और बहुत ही अच्छी रहे, अगर consistent रहेगी, तो फिर यह बहुत ही अच्छी performance दे सकता है, अब बात करें cameras की, जो tablet में इतना important होता नहीं, but to be honest, अगर मेरे पास कोई tablet हो तो फिर मुझे एक अच्छा camera की performance चाहिए, तो इसमें total 3 cameras होंगे, 48 Megapixel, 5 Megapixel और 2 Megapixel इन सब के sensors कोई भी leak होए नहीं है, 48 Megapixel का main sensor होगा, 5 Megapixel का probably depth और 2 Megapixel का monochromatic यहां फिर macro, हमको मालो में 2 Megapixel के यह macro यहां फिर इसको useless डालते रहते हैं कि, ज़्यादा cameras आपके tablet में देखें, but mostly useless होते हैं, सिर्फ 48 Megapixel का main sensor जब वो काम का होगा, और front में 16 Megapixel का camera, selfie camera तो ज़्यादा crisp नहीं निकलेंगी, I presume, but it should do the work, अगर आप कोई भी meeting attend कर रहे हैं ऐसा कुछ, और इसमें 1080p 30 fps पे recording हो सकते हैं, जो high नहीं है, but to be honest आप tablet लेके कौन सी recording करने वाले हो, RAM की बात करें तो फिर actually यह बहुत ही ज़्यादा RAM ला रहा है, 6 GB पे जो आप मतलब आजकल के phones के सबसे ज़्यादा लगेगी नहीं, पर tablet obviously बनाने में थोड़ा ज़्यादा कॉस्ट लगता है, इंटर्नल ऐसा लीक हो है कि 64 GB होगा जो जादा है नहीं, 128 का option शायद से आने वाला होगा या नहीं, लेकिन बेस मॉडल 64 GB के साथ आएगा, और यह एक 5G tablet होने वाला है, तो यह support करेगा 3G, 4G, 5G, voice LTE यह सब, अब यह dual SIM होगा, बट दोनों 5G होगा है यह नहीं मालूँ है, बट इस फाइजी सपोर्ट करेगा एक SIM, तो 5G आने कि थोड़ी जादा बैटरी भी खाएगा, बैटरी इसमें लीक होई नहीं कि कितनी बड़ी होने वाली है, बट 30W fast charging इसमें support करेगा तो जो charging होगी वो बहुत ही सही रहने वाली है, wireless charging इसमें supported नहीं होगा मेरे साब से टैबलेट में आनी रहा है wireless charging anytime soon, बागी थोड़ी बहुत चीज़ें जैसे की Bluetooth 5.2, Wi-Fi hotspot, and interestingly enough इसमें 3.5 mm का jack भी होगा मतलब जो AUX port, जो पहले phones भी होगा करता था, GPS, face unlock, यह सब चीज़ें जो normal चीज़ें वो होगी इसमें OS out of the box android 11 run करेगा, तो overall यह बहुत ही अच्छा tablet आने वाला है, अब Xiaomi का almost अच्छी price पे निकला था और यह इसका सबसे बड़ा competitor रहने वाला, यह कब launch होगा कोई idea नहीं है, यह expected है इसी साल launch होने में लेकिन क्योंकि थोड़ी बहुत ideas थोड़ा late हो जाते है, थोड़ी बहुत projects थोड़ा late हो जाते है तो फिर शायद से 2022 में निकल सकता है, लेकिन 2021 में ही निकलना चाहिए मेरे सब से, और overall मतलब 5G tablet, 90Hz का display है, 1080p panel है और सब कुछ होगा, snapdragon 765G और dual sim और पता नहीं क्या ही चाहिए होगा tablet में, तो इसकी price क्या होगी, तो देखो price की बात करें तो फिर यह 23,000 रुपीज में आने में expected है, अब 23,000 में एक बार वापस सुचना tablet, तो manufacturing cost बढ़ जाते है, फोन से compare तो बड़ी size 8.1-inch का display होगा, इसमें almost यह iPad जैसा देखेगा, और build quality बहुत ही solid रहने वाली, snapdragon 765G, 48MP का camera और 5G support, 4G, 3G, सब कुछ इसमें रहेगा, तो उसके इसाब से 23,000 बहुत ही अच्छी price है, अगर यह 23,000 पर आता ही है, तो फिर मेरा absolute buy recommendation बनेगा, और आपके क्या opinions ह तो फिर definitely मुझे comment section में बताना, और अगर यह वीडियो पसंदा यह और ऐसी और tech news, unboxing, reviews, camera reviews आपको देखना, तो फिर please like, share and subscribe, और मेरे Twitter और Instagram handle दो दिस्क्रिप्शन में रहेंगे, and I'll do the next one, go bye! खूषपाइब